26 जनवरी को राजधानी दिल्ली में किसानों के ट्रैक्टर मार्च के दौरान हुई हिंसा मामले में दिल्ली पुलिस को एक और बड़ी कामयाबी मिली है। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में एक और आरोपी को गिरफ्तार किया है। बता दें कि दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने लाल किले पर उपद्रव करने वाले मोस्ट वांटेड मनिंदर सिंह को गिरफ्तार किया है। मनिंदर सिंह उर्फ मोनी दिल्ली के स्वरूप नगर का रहने वाला है। उल्लेखनीय है कि लाल किले पर प्रदर्शन के एक वायरल वीडियो में मनिंदर सिंह को तलवार लहराते हुए देखा जा सकता है। पुलिस ने इसके घर से भी गिरफ्तारी के बाद दो तलवारें बरामद की हैं। आरोपी मनिंदर सिंह फेसबुक और दूसरे सोशल मीडिया पर पोस्ट देखकर कट्टर हो गया था। दिल्ली पुलिस के मुताबिक आरोपी अक्सर सिंघू बॉर्डर जाया करता था। पूछताछ में उसने बताया कि यह सिंघू बॉर्डर पर किसानों के भाषण सुनता था। स्पेशल सेल ने मोनी को दिल्ली के पीतमपुरा के एक बस स्टॉप से मंगलवार को गिरफ्तार किया था। पूछताछ के दौरान मोनी ने बताया कि उसने अपने इलाके में छह और लोगों को भी उकसाया था। ये सभी मोटरसाइकिल से किसानों की ट्रैक्टर रैली में शामिल हुए थे। अपने साथियों के साथ ट्रैक्टर रैली में शामिल होने के बाद मनिंदर सिंह लाल किले में घुसा। उसने लाल किले में तलवार लहराते हुए डांस किया और दूसरे प्रदर्शनकारियों को उकसाया। आरोपी स्वरूपनगर इलाके में एक खाली प्लॉट पर तलवार चलाने की ट्रेनिंग भी दे रहा था। आपको बता दें कि 26 जनवरी को हजारों प्रदर्शनकारी किसान अवरोधकों को तोड़कर राष्ट्रीय राजधानी में दाखिल हो गए थे और दिल्ली के विभिन्न स्थानों पर उनकी पुलिसकर्मियों से झड़प हुई थी। कई प्रदर्शनकारी ट्रैक्टर चलाते हुए लाल किले पहुंच गए थे और ऐतिहासिक स्मारक में प्रवेश कर उसकी प्राचीर पर एक धार्मिक झंडा लगा दिया था। गणतंत्र दिवस पर हुई हिंसा की घटना से 500 से अधिक पुलिसकर्मी घायल हो गए थे, जबकि एक प्रदर्शनकारी मारा गया था। लाल किला के हिंसा के सिलसिले में दर्ज प्राथमिकी में पुलिस ने कहा था कि प्रदर्शनकारी ने दो कांस्टेबलों से 20 कारतूस वाली दो मैगजीन छीन ली। प्रदर्शनकारियों ने वाहनों को भी क्षतिग्रस्त कर दिया था।